हेलो दोस्तों, jssc परीक्षा में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग झारखंड पुलिस या उत्पाद सिपाही के लिए जो पेपर वन में आता है, जो कि जेएसएससी के एग्जाम में पेपर वन में, यानी कि अस्सी प्रश्न जो रहेंगे आपको हिंदी व्याकरण और हिंदी से रिलेटेड रहेंगे, और उसमें चालीस प्रश्न जो रहेंगे दोस्तों वो अंग्रेजी व्याकरण या अंग्रेजी के पैसेज से रिलेटेड रहेंगे। तो हम लोग क्या करने वाले हैं कि उसी को आज देखने वाले हैं कि जो आखिर जो पेपर वन में आएगा, ठीक है, यानी कि जो पेपर वन में पूछा जाएगा, यानी कि अस्सी हिंदी, यानी कि बीस यहाँ से पैसेज से आएगा और साठ यहाँ से जो हिंदी व्याकरण से आएगा और चालीस इंग्लिश, यानी कि बीस पैसेज से और बीस व्याकरण से, यानी कि एक सौ बीस प्रश्न पूछे जाएंगे पेपर वन में। आपको उसमें क्या करना होगा दोस्तों कि आपको उसमें कम से कम तैंतीस परसेंट अंक लाना जरूरी है, ठीक है। मतलब एक सौ बीस एक, एक जो क्वेश्चन रहेगा वो कितना सवाल का रहेगा, तो तीन सौ साठ नंबर का रहेगा, ठीक है। तो तीन सौ साठ में से आपको क्या करना होगा कि कम से कम आपको तीस परसेंट अंक जो उसमें जो है लाना बहुत ज़रूरी होगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि आखिर तीस प्रश्न, तीस जो परसेंट लाना है तो तीन सौ साठ का तीस परसेंट आखिर कितना मार्क्स का हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार हम लोग देख लेते हैं उसको भी। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ से हो जाएगा कि जीरो से जीरो कट हो जाएगा और ये जीरो से ये जीरो कट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि यहाँ से देख लीजिए तो छतरी अठारह के आठ और यहाँ पास तीन तीन नौ और एक दस, ठीक है। यानी कि आपको कम से कम तीन सौ साठ में से आपको यहाँ से तीन सौ साठ में से कम से कम आपको यहाँ से एक सौ आठ नंबर जो है लाना आपको बहुत जरूरी रहेगा, ठीक है दोस्तों। तो हम लोग क्या करेंगे कि जो पेपर वन में कम से कम हम लोग को कितना मार्क्स चाहिए, तो हम लोगों को कम से कम तीन सौ साठ में से कितना मार्क्स चाहिए, तो एक सौ आठ नंबर चाहिए, ठीक है, पास होने के लिए। तो ये बहुत ज़रूरी होगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि आ, पेपर वन की तैयारी अच्छा से करेंगे, क्योंकि मान लेते हैं दोस्तों कि यदि पेपर वन में ही अगर मान लेते हैं कि तीस परसेंट मार्क्स नहीं आता है तो बाकी के जो पेपर टू है यहाँ से और जो पेपर थ्री है वो तो चेक नहीं हो पाएगा, क्योंकि आप पेपर वन में ही क्या फेल हो गए हैं, तो पेपर टू और पेपर थ्री यहाँ से क्या होगा, चेक नहीं हो पाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ से जो पेपर वन है उसकी तैयारी अच्छे से कर लेते हैं ताकि उसमें तीस परसेंट अंक हम लोग आसानी से ला सकें। तो पिछले वीडियो में हम लोग क्या किए थे कि सौ नंबर क्वेश्चन तक हम लोग कंप्लीट कर कर चुके थे, ठीक है। मतलब हम लोग क्या कर चुके थे कि सौ क्वेश्चन को पिछले वीडियो में कर, कंप्लीट कर चुके थे। आ, ये जो वीडियो होगा एक सौ एक नंबर से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो यदि आप लोग पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के हिंदी व्याकरण में जाइए और वहाँ से इस वीडियो को आसानी से आप देख सकते हैं। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है वो है कि उन्मिलान, ठीक है, तो उन्मिलान जो है यहाँ पास इसका जो है कि विलोमार्थक शब्द क्या होगा, तो विमिलान का हो जाएगा दोस्तों विमिलन, ठीक है, इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विमिलन, ठीक है, याद रखिएगा विमिलन। आगे 102 नंबर का, तो अस्थावर का क्या हो जाएगा, तो अस्थावर का हो जाएगा दोस्तों जंगम, ठीक है, अस्थावर का क्या हो जाएगा, तो अस्थावर का हो जाएगा जंगम। आगे 103 नंबर का क्वेश्चन कि यहाँ पास है कि शांत, तो शांत का क्या हो जाएगा, तो उद्विग्न हो जाएगा, ठीक है, शांत का क्या हो जाएगा, उद्विग्न, यहाँ से आ जाएगा इसका विपरीतार्थक शब्द। चलिए अब हम लोग आगे देख लेते हैं। देखिए दोस्तों आगे का क्वेश्चन जो है वो है कि 104 नंबर कि फेंक कर चलाया जाने वाला जो हथियार है के लिए एक शब्द है, यानी कि जो हथियार को हम लोग क्या करते हैं कि फेंक कर चलाते हैं तो उस हथियार का यहाँ पास कौन सा यहाँ पर जवाब हो जाएगा, तो फेंक कर चलाने वाले हथियार को अस्त्र कहा जाता है। याद रखिएगा कि फेंक कर चलाने वाले हथियार को क्या कहा जाता है, अस्त्र कहा जाता है। आगे है दोस्तों कि 105, ठीक है, यानी कि जो आंखें के सामने न हो सके, ठीक है, यानी कि जो आंखों के सामने न हो सके वो क्या होता है, तो जो आंख के सामने नहीं होता है तो वो प्रत्यक्ष होता है। यानी कि हम लोग क्या करते हैं कि मतदान देते हैं, तो मतदान क्या होता है, वो अप्रत्यक्ष ढंग से होता है, यानी कि हम लोग की आंख के सामने क्या होता है, नहीं हो पाता है, ठीक है, तो उसी को बोला जाता है कि मतदान हम लोग कैसे देते हैं, तो अप्रत्यक्ष रूप से हम लोग मतदान को देते हैं। चलिए आगे है यहाँ से कि 106 नंबर का क्वेश्चन, जो अधिक बोलता है, तो जो अधिक बोलता है उसे वाचाल कहा जाता है, जो अधिक बोलता है उसे क्या कहा जाता है, वाचाल कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग आगे देख लेते हैं। तो आगे है दोस्तों यहाँ से 107 नंबर का क्वेश्चन कि आ, जिसके पास कुछ न हो, ठीक है, तो जिसके पास कुछ न हो वो होता है क्या, अकिंचन। याद रखिएगा कि जिसके पास कुछ न हो क्या होता है, अकिंचन उसे कहा जाता है, याद रखिएगा अकिंचन, ठीक है। चलिए हम लोग अब आगे देख लेते हैं। तो आगे कौन सा क्वेश्चन है, आगे 108 नंबर का क्वेश्चन है कि परस्पर एक दूसरे पर आश्रित है, ठीक है, तो जो एक दूसरे पर परस्पर आश्रित रहता है उसे कहा जाता है अन्योन्याश्रित, ठीक है, अनुन्याश्रित। चलिए आगे यहाँ से दोस्तों कि 109 नंबर का क्वेश्चन कि आ, मन को लुभाने वाली वस्तु, ठीक है, तो मन को लुभाने वाली वस्तु को क्या कहा जाता है, तो मनोहर कहा जाता है। या देखिएगा कि मन को लुभाने वाली वस्तु को क्या कहा जाता है, तो उसे मनोहर कहा जाता है। चलिए आगे यहाँ से कि जो सब कुछ जानने का दावा करे, तो जो सब कुछ जानने का दावा करता है वो सर्वज्ञानी होता है। याद रखिएगा कि जो सब कुछ जानने का दावा करता है वो क्या होता है, सर्वज्ञानी होता है, ठीक है। ये जो वीडियो है ये जेएसएससी के किसी भी एग्जाम के लिए पेपर वन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि 360 में से कम से कम आपको वहाँ पास 108 नंबर इंपॉर्टेंट होता है, यानी कि 108 नंबर लाना बहुत जरूरी होता है, इसलिए पेपर वन के लिए ये वीडियो है, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट पेज में चलते हैं और यहाँ पास जो है क्वेश्चन 111 नंबर से हम लोग देखेंगे। तो दोस्तों जो 111 नंबर का क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार है कि जिसने ऋण लिया हो, ठीक है, तो जिसने ऋण लिया हो क्या कहलाएगा? कर्जदार कहलाएगा। ठीक है, जो व्यक्ति ऋण लेता है वो क्या कहलाता है? तो कर्जदार उसे कहते हैं। याद रखिएगा कि जो व्यक्ति ऋण लेता है उसे कर्जदार कहा जाता है। जिसे पार करना कठिन हो, तो जिसे पार करना कठिन होता है वो दुर्गम होता है। ठीक है, जिसे पार करना कठिन होता है वो क्या होता है? दुर्गम होता है। तो चलिए दुर्गम हम लोग यहाँ से लिख लिख लेते हैं। याद रखिएगा दुर्गम होगा। चलिए आगे 113 नंबर का क्वेश्चन कि उचित से कम मूल्य लगाना, ठीक है, तो उचित से कम मूल्य लगाना को कहते हैं अमूल्यवन। ठीक है, अमूल्यन उसे कहा जाता है। अमूल्यन का कहा जाता है उसे अमूल्यन कहा जाता है, उचित से कम अगर मूल्य लगाएंगे तो। आगे है जो गर्भ की थैली से जन्म लेता है, तो जो गर्भ की थैली से जन्म लेता है उसे जरायुज कहा जाता है। याद रखिएगा कि जो गर्भ की थैली से जन्म लेता है उसे जरायुज कहा जाता है। यहाँ पर इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कि जरायुज उसे कहा जाता है। चलिए आगे 115 नंबर का क्वेश्चन कि यह समाचार तो वास्तव में शोक करने योग्य है, तो इसे शोकाकुल कहा जाएगा। याद रखिएगा जो समाचार शोक लायक होता है उसे शोकाकुल संदेश बोला जाता है। याद रखिएगा शोकाकुल उसे कहा जाएगा। आगे है सब लोग जानते थे कि वह हमेशा घूमता रहता है, तो उसे यायावर कहा जाता है। जो ज़्यादा घूमता है उसे यायावर कहा जाता है। याद रखिएगा जो ज़्यादा घूमता है उसे यायावर कहा जाता है। चलिए हम लोग आगे देख लेते हैं। तो आगे है 117 नंबर का क्वेश्चन कि जो बिना वेतन कार्य करता हो, तो जो बिना वेतन कार्य करता है उसे अवैतनिक कहा जाता है, अवैतनिक कहा जाता है, यानी कि जो बिना वेतन के काम कर रहा है तो उसे अवैतनिक कहा जाएगा। आगे है कि सांझ और रात के बीच का समय, ठीक है, तो सांझ और रात के बीच का जो समय होता है वो होता है गोधूली। जो सांझ और रात के बीच का समय होता है वो होता है गोधूली। ठीक है, आ, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? तो उसे हम ऐसे गधबेरा बोलते हैं। ठीक है, जो नागपुरी लैंग्वेज है जो हम लोग का क्षेत्रीय, उसे गधबेरा बोलते हैं गोधूली को। ठीक है, चलिए हम लोग नेक्स्ट पेज में अब चलते हैं। तो नेक्स्ट पेज का क्वेश्चन जो होगा वो 118 के बाद का क्वेश्चन होगा। ठीक है, तो हम लोग क्या कर चुके हैं, अभी तक गोधूली पढ़ चुके हैं, तो उसके बाद का क्वेश्चन हम लोग देख लेंगे। ठीक है, तो 119 नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पास कि आ, किसी के गुण दोष का सम्यक रूप से विवेचन क्या कहलाता है? तो उसे समालोचन कहा जाता है। ठीक है, सम्यक रूप से विवेचन कहा जाता है तो उसे समालोचन कहा जाएगा। याद रखिएगा समालोचन कहा जाएगा। आगे है यहाँ पास कि 120 नंबर का क्वेश्चन है कि जहां तक पहुंचना कठिन हो, ठीक है, तो जहां तक पहुंचना कठिन हो उसे दुर्गम कहा जाता है। जहां तक पहुंचना कठिन हो उसे जो है दुर्गम कहा जाता है। याद रखिएगा, उसे दुर्गम कहा जाता है। जो मुकदमा दायर करता है, तो जो मुकदमा दायर करता है उसे मुदई कहा जाता है। याद रखिएगा कि जो मुकदमा दायर करता है उसे क्या कहा जाता है? मुदई कहा जाता है। चलिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन है 122 नंबर का कि यहाँ पास आ, शरीर धारण करने वाले आ, करने वालों द्वारा प्रदत्त यातनाएं को क्या कहा जाता है? तो शारीरिक कहा जाता है, ठीक है। और यदि शुद्ध शुद्ध लिखने के लिए बोला क्या कि शारीरिक कैसे लिखा जाता है, तो दोस्तों शारीरिक जो है वो ऐसे लिखा जाता है। याद रखिएगा, शारीरिक ऐसे लिखा जाता है। जिसे सूंघा जा सके, ठीक है, तो जिसे सूंघा जा सके उसे जो है क्या बोला जाएगा? तो सूंघने के बाद क्या हो जाएगा वो? तो घ्राणीय हो जाएगा। जिसे सूंघा जा सकते उसे क्या हो जाएगा? घ्राणीय हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं 124 नंबर का क्वेश्चन कि जिसे इंद्रियों से अनुभव न किया जा सके, तो जिसे इंद्रियों से अनुभव न किया जा सके उसे अतीन्द्रिय बोला जाता है। याद रखिएगा, अतीन्द्रिय बोला जाता है। जिसे इंद्रियों से अनुभव न किया जा सके उसे अतीन्द्रिय बोला जाता है। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं जो इसका नेक्स्ट सवाल है। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों वो है यहाँ पास कि 125 नंबर का क्वेश्चन, ठीक है। तो 125 नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ से कि पत्थर की लकीर होना के मुहावरे का तात्पर्य क्या है? तो पत्थर के लकीर होना मुहावरे का जो तात्पर्य है वो है कि अमिट होना, ठीक है। पत्थर का लकीर होना मुहावरे का जो तात्पर्य है वो क्या है? तो अमिट होना उस मुहावरे का तात्पर्य है। चलिए आगे है यहाँ से कि अंधी खोपड़ी, ठीक है, तो अंधी खोपड़ी किसे बोला जाता है? तो मूर्ख व्यक्ति को क्या बोला जाएगा? अंधी खोपड़ी। तो याद रखिएगा कि मूर्ख व्यक्ति को अंधी खोपड़ी बोला जाता है। आगे है 127 नंबर का क्वेश्चन कि उल्लू सीधा करना, ठीक है, तो उल्लू सीधा करना का क्या अर्थ होता है? तो उल्लू सीधा करना का अर्थ जो होता है कि अपना काम निकालना, ठीक है, अपना जो है काम निकालना, उल्लू सीधा करने का मतलब हो जाएगा अपना काम निकालना। चलिए आगे है कि गाल बजाना, तो गाल बजाना का मतलब होता है कि डींग हाँकना, ठीक है, गाल बजाना का मतलब क्या हो जाएगा? डींग हाँकना उसका मतलब हो जाएगा। आगे है यहाँ से कि उल्टी गंगा बहाना, ठीक है, तो उल्टी गंगा बहाना का मतलब हो जाएगा कि परंपराओं के विपरीत कार्य करना को कहा जाता है उल्टी गंगा बहाना। परंपराओं के विपरीत कार्य करना तो उसे उल्टी गंगा बहाना कहा जाएगा। आगे है दोस्तों 130 नंबर का क्वेश्चन कि आम के आम गुठलियों के दाम, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? तो आम के आम गुठलियों के दाम, इसका मीनिंग बताना है कि क्या हो जाएगा। तो इसका मीनिंग हो जाएगा कि दोहरा लाभ आप कमा रहे हैं, ठीक है। यानी कि जो हम लोग क्या किए, आम के आम यानी कि जो आम लिए थे उसे बेच दिए और गुठली को भी बेच दिए, तो क्या होता है, दोहरा लाभ हो गया, ठीक है, दोनों से फायदा हो गया। चलिए आगे है 131 नंबर का क्वेश्चन नेक्स्ट पेज में है, तो नेक्स्ट पेज करते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ से जो 131 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों वो है कि टका सा जवाब देना। तो टका सा जवाब देने का मतलब हो जाएगा कि साफ इनकार कर देना। टका सा जवाब देना का मतलब हो जाएगा साफ इनकार कर देना। आगे है 132 नंबर का क्वेश्चन कि कलेजा ठंडा होना। तो कलेजा ठंडा होना का मतलब होगा कि संतोष होना, ठीक है, कलेजा ठंडा होना। चलिए आगे है यहाँ से कि आंखें चार होना। तो आंखें चार होना का मीनिंग होता है दोस्तों कि देखा देखी होना, ठीक है, आंखें चार होना की मतलब होता है देखा देखी होना। आगे है यहाँ से 134 नंबर का क्वेश्चन कि घाट घाट का पानी पीना। तो घाट घाट का पानी पीना का जो ऑप्शन है वो नेक्स्ट पेज तक है, तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा घाट घाट का पानी पीना का मतलब हो जाएगा कि अनुभवी होना। याद रखिएगा कि इसका मीनिंग हो जाएगा अनुभवी होना, अनुभवी होना। चलिए आगे है नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन कि आंखों का तारा होना, ठीक है। तो आंखों का तारा होना का मतलब हो जाएगा कि प्रिय होना। याद रखिएगा कि आंखों का तारा होना यानी कि प्रिय होना, ठीक है। चलिए आगे है यहाँ से 136 नंबर का क्वेश्चन कि छाती पर सांप लोटना। तो छाती पर सांप लोटना का मीनिंग हो जाता है कि ईर्ष्या होना, ठीक है। छाती पर सांप लोटना, इसका मीनिंग हो जाएगा कि ईर्ष्या होना। तो आप ईर्ष्या को अच्छे तरह से देख लीजिए कि कैसे लिखा जाएगा। इसका पूछ सकता है कि शुद्ध वर्ड कौन सा लिखा गया है, तो ईर्ष्या का भी पूछ सकता है। आगे है कि कपटी लोग मित्र के निधन होने पर मन फेर लेते हैं, तो आंखें बदलना इसका मीनिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा उसका मीनिंग? उसका मीनिंग हो जाएगा कि आंखें बदलना। चलिए आगे है यहाँ से कि 138 नंबर का क्वेश्चन, तो थाली में बैगन होना। तो थाली में बैगन होने का मीनिंग हो जाएगा कि जिसका अपना कोई विचार न हो सके उसे थाली में बैगन होगा कहा जाएगा, ठीक है। मतलब जिसका अपना कोई विचार नहीं है उसे थाली में बैगन होना कहा जाता है मुहावरे की दृष्टि से। आगे है दोस्तों यहाँ से एक नंबर का क्वेश्चन की रोटियां तोड़ना, ठीक है। तो जो रोटियां तोड़ना का मीनिंग हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? तो रोटियां तोड़ना का मीनिंग हो जाएगा कि बिना मेहनत किए पड़े पड़े खाना, ठीक है। रोटियां तोड़ना का जो मीनिंग हो जाएगा वो हो जाएगा कि बिना मेहनत किए पड़े पड़े खाना, उसे बोला जाता है कि रोटियां तोड़ना।
चलिए आगे एक सौ नंबर यानी कि 140 क्वेश्चन, ठीक है। तो 140 नंबर का क्वेश्चन है कि सिट्टी पिट्टी गुम होना, ठीक है। तो सिट्टी पिट्टी गुम होना का मीनिंग हो जाएगा कि भय से होश हवास उड़ जाना। सिट्टी पिट्टी गुम होना यानी कि भय से होश हवास उड़ जाना, ठीक है। आगे है दोस्तों 141 नंबर का क्वेश्चन। तो चलिए हम लोग 141 नंबर के क्वेश्चन को भी देख लेते हैं कि 141 नंबर का क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है कि सिटी पिटी गुम होना, तो हम लोग देख लिए थे यहाँ से कि भय से होश हवास उड़ जाना। 141 नंबर क्वेश्चन है कि काठ की हांडी, ठीक है। याद रखिएगा कि काठ की यहाँ से हांडी, तो काठ की हांडी का मीनिंग क्या हो जाएगा? तो काठ का हांडी का मीनिंग हो जाएगा कि अस्थायी चीज, ठीक है। यहाँ से याद रखिएगा कि अस्थायी चीज। आगे है 142 नंबर का क्वेश्चन कि दम खींचना, तो दम खींचना का जो मीनिंग हो जाएगा वो हो जाएगा कि सांस रोकना, ठीक है। दम खींचना का मीनिंग क्या हो जाएगा कि सांस रोकना। चलिए आगे यहाँ से 143 नंबर का क्वेश्चन कि नौ दो ग्यारह होना, तो नौ दो ग्यारह होना का मीनिंग क्या हो जाएगा? रफू चक्कर होना। ये इजी सा क्वेश्चन है, लेकिन पिछले उत्पाद सिपाही के एग्जाम में यही क्वेश्चन आया था कि नौ दो ग्यारह होना का मीनिंग क्या हो जाएगा। तो याद रखिएगा रफू चक्कर होना या भाग जाना। आगे है 144 नंबर का क्वेश्चन कि जौहर खुलना, ठीक है। तो जौहर खुलना का मीनिंग हो जाता है कि भेद का पता लगना। याद रखिएगा कि जौहर खुलना का मीनिंग क्या हो जाएगा? भेद का पता लगना, जौहर खुलना का मीनिंग हो जाएगा। आगे है दोस्तों 145 नंबर का क्वेश्चन कि यहां से देख लेते हैं इसको कि अंगारों पर पैर रखना, तो अंगारों पर पैर रखना का मीनिंग हो जाएगा कि जानबूझकर खतरे का काम करना। याद रखिएगा अंगारों पर पैर रखना यानी कि जानबूझकर जो है खतरों का काम करना। आगे है दोस्तों यहाँ से 146 नंबर का क्वेश्चन कि पौ बारह होना, तो पौ बारह होना का मतलब हो जाता है कि बहुत लाभ होना। पौ बारह होना का मतलब क्या हो जाएगा? बहुत लाभ होना। आगे है एक नंबर का क्वेश्चन कि गुल्लर का फूल होना का मतलब क्या हो जाएगा? तो गुल्लर का फूल होना का मतलब हो जाएगा कि लापता होना। याद रखिएगा गुलर का फूल होना का मतलब क्या हो जाएगा? लापता होना। चलिए आगे 148 नंबर का क्वेश्चन की नाक का बाल होना, तो नाक का बाल होना का मतलब हो जाएगा अत्यंत प्यारा होना, ठीक है। नाक का बाल होना यानी कि अत्यंत प्यारा होना। आगे है एक सौ उनचास नंबर का क्वेश्चन कि कलई खुलना, तो कलई खुलना का मीनिंग हो जाता है कि भेद खुल जाना, ठीक है। कलई खुलना का मीनिंग हो जाता है कि भेद खुल जाना। आगे 150 नंबर का क्वेश्चन कि कान भरना, तो कान भरना का मीनिंग हो जाएगा यहाँ से दोस्तों कि चुगली करना या चुगली खान, ठीक है, चुगली खाना। तो कान भरना का मीनिंग जो हो जाएगा वो हो जाएगा कि चुगली करना, ठीक है, याद रखिएगा चुगली करना उसका मीनिंग हो जाएगा। अगला पेज में है एक सौ इक्यावन नंबर का क्वेश्चन, तो चलिए हम लोग एक सौ इक्यावन नंबर के क्वेश्चन को भी देख लेते हैं।
तो एक सौ इक्यावन नंबर का क्वेश्चन है कि आ, कुंज में संज्ञा शब्द का भेद बताएं। ठीक है, तो कुंज में जो संज्ञा संज्ञा शब्द का भेद है वो है समूहवाचक। ठीक है, कुंज मतलब होता है कि जैसे कि आ, कमल कुंज, यानी कि वहाँ पास क्या है, आ, कोई दुकान का नाम है कमल कुंज, तो उसमें ढेर सारा मकान होगा, रूम होगा, तो उसको बोला जाता है कि कुंज मतलब समूहवाचक का वो एग्जाम्पल हो जाएगा। आगे दोस्तों यहाँ से कि एक सौ बावन नंबर का क्वेश्चन की कोयला में संज्ञा शब्द का भेद बताइए। तो कोयला में संज्ञा शब्द का जो भेद हो जाएगा वो हो जाएगा जातिवाचक। ठीक है, कोयला में संज्ञा शब्द का जो भेद हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, जातिवाचक। ठीक है, चलिए आगे यहाँ से, क्योंकि इसमें जो ऑप्शन है वो द्रव्यमानवाचक नहीं दिया था, इसीलिए यहाँ पास जातिवाचक हो जाएगा। आगे है कि सोना चांदी में संज्ञा शब्द का भेद बताइए। ठीक है, तो सोना चांदी में जो संज्ञा शब्द का भेद हो जाएगा वो हो जाएगा द्रव्यमानवाचक। याद रखिएगा, सोना चांदी में संज्ञा शब्द का जो भेद हो जाएगा वो हो जाएगा द्रव्यमानवाचक। आगे है यहाँ से एक सौ चौवन नंबर का क्वेश्चन। तो एक सौ चौवन नंबर का क्वेश्चन है कि सुंदरता में संज्ञा शब्द का भेद बताएं। तो जो सुंदरता में संज्ञा शब्द का भेद है वो है भाववाचक। याद रखिएगा कि सुंदरता में संज्ञा शब्द का भेद का है तो भाववाचक उसका भेद है। आगे है एक सौ पचपन नंबर का क्वेश्चन कि यहाँ से देख लेते हैं एक सौ पचपन नंबर के क्वेश्चन को कि निम्न में से कौन सा व्यक्तिवाचक संज्ञा है। तो जो व्यक्तिवाचक संज्ञा है वो महेंद्र है। ठीक है, बाकी यहाँ पास शिक्षक, विद्यार्थी और मंत्री जो है समूहवाचक संज्ञा का भेद है। अगला नंबर का क्वेश्चन है एक सौ छप्पन नंबर का क्वेश्चन। तो एक सौ छप्पन नंबर का क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है कि बचपन, शैशव, मित्रता, अहंकार, अस्तित्व, देवत्व, ये शब्द कौन सी संज्ञा है? तो ये जो है भाववाचक संज्ञा है। ठीक है, इसे क्या कहेंगे हम लोग, भाववाचक संज्ञा में उसको रखेंगे। चलिए आगे देख लेते हैं एक सौ सत्तावन नंबर का क्वेश्चन कि जिस संज्ञा से किसी वस्तु के धर्म, गुण, अवस्था का ज्ञान हो उसे कौन सी संज्ञा कहते हैं? तो जिस संज्ञा से किसी वस्तु का धर्म, गुण, अवस्था का ज्ञान हो उसे भाववाचक संज्ञा बोला जाता है। याद रखिएगा, उसे भाववाचक संज्ञा बोला जाता है। आगे है दोस्तों यहाँ से एक सौ अंठावन नंबर का क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है। ठीक है, तो चलिए हम लोग भाववाचक संज्ञा इसमें नहीं है वो बताना है। तो लंबाई क्या है, भाववाचक है। दया क्या है, भाववाचक है। शत्रुता क्या है, भाववाचक है। लेकिन बहन क्या है, जातिवाचक है। ठीक है, आगे यहाँ से दोस्तों कि एक सौ उनसठ नंबर का क्वेश्चन की आ, किसी व्यक्ति या वस्तु के नाम का बोध करने वाले शब्द कहलाते हैं, तो वो शब्द संज्ञा कहलाते हैं।
याद रखिएगा कि किसी व्यक्ति या वस्तु के नाम का बोध कराने वाले शब्द को क्या कहा जाता है? तो उसे जो है संज्ञा कहा जाता है। आगे है दोस्तों यहाँ से 160 नंबर का क्वेश्चन कि जातिवाचक संज्ञा से किसका बोध नहीं होता है? तो जातिवाचक संज्ञा से आदमी की जाति का बोध नहीं होता है। याद रखिएगा कि जातिवाचक संज्ञा से आदमी की जाति का बोध नहीं होता है, बाकी पद का, पक्षियों के नाम का, पशुओं के नाम का सभी का बोध होता है। चलिए नेक्स्ट पेज में हम लोग चलते हैं। तो जो अगला पेज है उसमें अगला क्वेश्चन है वो है 161 नंबर का, ठीक है। तो इसमें जो क्वेश्चन है वो है कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है? तो औरत क्या है यहाँ पास? व्यक्तिवाचक संज्ञा यहाँ पास नहीं हो जाएगा। बाकी इसमें रामायण और पटना और गंगा क्या है? व्यक्तिवाचक है। औरत क्या है? यहाँ पास समूहवाचक हो जाएगा। चलिए आगे यहाँ से एक सौ बासठ नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन द्रव्यवाचक संज्ञा नहीं है? तो जो द्रव्यवाचक संज्ञा नहीं है उसको बताना है। तो लोहा क्या है? द्रव्य है। तेल क्या है? द्रव्यवाचक संज्ञा है। दूध क्या है? द्रव्यवाचक संज्ञा है। ठीक है, द्रव्यवाचक संज्ञा किसे बोला जाता है? तो जिसे मापा या तौला जाता है, मापा या तौला जाता है तो वो क्या है? द्रव्यवाचक है। लोहा को तौल सकते हैं इसलिए द्रव्यवाचक है। बाकी तेल को भी तौल के और दूध को भी नाप तौल के बेचेंगे, लेकिन घड़ी को नाप तौल के नहीं बेचेंगे, यानी कि घड़ी क्या है? द्रव्यवाचक संज्ञा नहीं है। चलिए आगे है एक सौ तिरसठ नंबर का क्वेश्चन कि यह घोड़ा अच्छा है, वाक्य में यह क्या है? तो यह जो है सार्वनामिक विशेषण है। यह घोड़ा अच्छा है वाक्य में यह क्या है? तो यह जो है सार्वनामिक विशेषण है। आगे दोस्तों यहाँ से एक सौ चौसठ नंबर का क्वेश्चन की कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है? ठीक है, तो जो मिठाई है वो जो है भाववाचक संज्ञा नहीं है। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है उसमें यहाँ पर सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है? तो जो नेक्स्ट पेज में क्वेश्चन होगा उसमें बताना है कि व्यक्तिवाचक संज्ञा जो है वो कौन है। तो यहाँ पास अमुना यमुना दिया गया है, तो जो यमुना है दोस्तों ये क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा है। आगे है निम्नलिखित में भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो शत्रुता क्या है? तो शत्रुता जो है भाववाचक संज्ञा है। तो याद रखिएगा कि शत्रुता क्या है? तो शत्रुता भाववाचक संज्ञा है। चलिए आगे देख लेते हैं यहाँ से कि एक सौ यहाँ से एक सौ सड़सठ नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं कि इनमें से व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है? तो मांडवी जो है क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा है। ब्याकी घरेलू नहीं है, स्वतंत्र नहीं है और भला नहीं है। ठीक है, आगे है निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत रखा जाएगा? ठीक है, उस शब्द के बारे में बताना है कि जो भाववाचक संज्ञा में रखा जाएगा। तो यहाँ पास जो मोहन जो है दोस्तों वो भाववाचक संज्ञा में रखा जाएगा। तो याद रखिएगा कि मोहन जो है वो भाववाचक संज्ञा में रखा जाएगा।
आगे है एक सौ उनहत्तर नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत रखा जा सकता है। ठीक है, तो हम जो है यहाँ पास पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत रखा जा सकता है, क्योंकि यहाँ पास सर्वनाम की बात किया है। आगे है दोस्तों यहाँ से 170 नंबर का क्वेश्चन कि बुढ़ापा भी एक प्रकार का अभिशाप है, शब्द में बुढ़ापा कौन सा संज्ञा है? तो बुढ़ापा जो है वहाँ पास भाववाचक संज्ञा है, यानी कि वो जो है बूढ़े लोगों की भावात्मक दृष्टि को दिखाता है, यानी कि उनके भाव को बताता है। आगे जो है 171 नंबर का है क्वेश्चन की सर्वनाम के भेद हैं, तो सर्वनाम के छह भेद होते हैं। ठीक है, हम लोगों ने इसको पढ़ चुके हैं। ठीक है, यदि आप लोग अभी तक हिंदी व्याकरण, ठीक है, यदि आप लोग अभी तक हिंदी व्याकरण से रिलेटेड वीडियो को यदि नहीं देखे होंगे तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा करके वहाँ से हिंदी व्याकरण में जा करके आसानी से आप हिंदी व्याकरण के वीडियो को देख सकते हैं। चलिए आगे जो है एक सौ बहत्तर नंबर का क्वेश्चन है। ठीक है, तो एक सौ बहत्तर नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पास कि यह कौन सा सर्वनाम है? तो यह जो है निश्चयवाचक सर्वनाम है। तो याद रखिएगा कि यह जो है वो निश्चयवाचक सर्वनाम है। ठीक है, आगे जो है दोस्तों वो है एक सौ तिहत्तर नंबर का क्वेश्चन कि एक सौ तिहत्तर नंबर का क्वेश्चन जो है वो क्या कह रहा है उसे हम लोग देख लेते हैं। तो एक सौ तिहत्तर नंबर का क्वेश्चन है कि तू, तुम, आप आदि हिंदी में कौन से पुरुषवाचक सर्वनाम है। ठीक है, तो इसमें बताना है कि हिंदी में कौन से पुरुषवाचक सर्वनाम है, तो मध्यम पुरुष सर्वनाम ये सब है। ठीक है, तू, तुम, आप। आगे एक सौ चौहत्तर नंबर का क्वेश्चन कि कल वह विद्यालय जाएगा, इस वाक्य में सर्वनाम छांटना है। तो इस वाक्य में जो सर्वनाम है वो है वह। ठीक है, यानी कि जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त किया जाता है उसे सर्वनाम कहा जाता है। यानी कि यहाँ कह सकते हैं कि कल राम विद्यालय जाएगा, लेकिन राम क्या था, संज्ञा था, उसको हटा करके हम लोग सर्वनाम का उपयोग किए। ठीक है, वाक्य बनाने में, तो वह क्या हो जाएगा, यहाँ पास क्या हो जाएगा, सर्वनाम हो जाएगा। आगे है 175 नंबर का क्वेश्चन यहाँ से कि इनमें से कौन सा सर्वनाम पुरुषवाचक नहीं है। तो यहाँ पास कोई जो है वह पुरुषवाचक सर्वनाम नहीं है। और आप, वे, मैं क्या है, पुरुषवाचक सर्वनाम है। आगे दोस्तों यहाँ से एक सौ छिहत्तर नंबर का कि इनमें से कौन सा सर्वनाम शब्द जो है वो नहीं है। तो कुछ जो है यहाँ पास अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, कौन जो है प्रश्नवाचक सर्वनाम है, क्या भी प्रश्नवाचक सर्वनाम है, लेकिन इधर जो है ये सर्वनाम नहीं है। चलिए आगे है नेक्स्ट पेज। तो नेक्स्ट पेज में सवाल जो स्टार्ट होता है वो होता है 177 नंबर क्वेश्चन से।
तो 177 नंबर का क्वेश्चन है कि प्रश्नवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। तो कौन जो है प्रश्नवाचक सर्वनाम का एक क्या है, उदाहरण है, ठीक है। वे और आप जो है पुरुषवाचक सर्वनाम का उदाहरण है, और जो जो है यहाँ पास वो अनिश्चयवाचक सर्वनाम में आएगा। आगे 178 नंबर का क्वेश्चन कि मैं कुछ पुस्तकें लाया हूँ, इन्हें तुम रख लो, इस वाक्य में रेखांकित सर्वनाम भेद बताना है। तो मैं कुछ पुस्तकें लाया हूँ, यानी कि ये क्या है, अनिश्चय है कि मैं कितनी पुस्तक लाया हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, अनिश्चयवाचक में आ जाएगा। आगे है एक सौ उनासी नंबर का क्वेश्चन की निम्नलिखित में से प्रश्नवाचक सर्वनाम का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है, वो बताना है कि प्रश्नवाचक सर्वनाम का उपयोग किस वाक्य में हुआ है। तो यह किसका घर है, यानी कि किसका यहाँ पर क्या है, प्रश्न उठा रहा है कि यह किसका घर है, तो प्रश्नवाचक सर्वनाम में ये आ जाएगा। चलिए आगे है 180 नंबर का क्वेश्चन यहाँ से कि कुछ खा लो, इस वाक्य में कुछ कैसा सर्वनाम है। तो कुछ जो है यहाँ पास अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, मतलब पता नहीं है कि कितना खाना है, लेकिन कुछ खाना है, यानी कि अनिश्चयवाचक सर्वनाम यहाँ से हो जाएगा। आगे है एक सौ इक्यासी नंबर का क्वेश्चन की देखो कौन आया है, इस वाक्य में कौन कैसा सर्वनाम है। तो कौन जो है दोस्तों प्रश्नवाचक सर्वनाम है। याद रखिएगा कि कौन जो है यहाँ पास प्रश्नवाचक सर्वनाम आ जाएगा। चलिए आगे हम लोग चलते हैं नेक्स्ट पेज की ओर। तो यहाँ पास दोस्तों एक बार वीडियो पाउच कर दिए थे, उससे फिर से चालू करने का आ, याद नहीं पड़ा और वीडियो को हम लोग आगे अच्छी तरह से संपूर्ण कर दिए, ठीक है। लेकिन एक बार फिर से इसे हम लोग रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो हम लोग को जो छूटा था वो छूटा था एक सौ बयासी नंबर के क्वेश्चन से, ठीक है। तो एक सौ बयासी नंबर का क्वेश्चन है कि यह राम का घर है, इस वाक्य में यह कैसा सर्वनाम है। तो यह जो है निश्चयवाचक सर्वनाम है, ठीक है। आगे दोस्तों यहाँ से कि आप मेरे घर अवश्य पधारें, ठीक है। इसमें आप जो है वो किस प्रकार का पुरुष है, तो मध्यम पुरुष का इस्तेमाल इसमें किया गया है, ठीक है। चलिए आगे है यहाँ से एक सौ चौवालीस चौरासी नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित किस वाक्य में अन्य पुरुष का प्रयोग हुआ है। तो वे पढ़ रहे हैं में अन्य पुरुष का उपयोग किया गया है, याद रखिएगा वे पढ़ रहे हैं। आगे है एक सौ पचासी नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें उत्तम पुरुष का प्रयोग हुआ है। चलिए हम लोग नेक्स्ट पुरुष पेज में चलते हैं और वहां से देख लेते हैं कि किसमें उत्तम पुरुष का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो नेक्स्ट पेज में जो देखेंगे हम लोग यहाँ पास जैसे कि बोला है कि आज मेरे घर पूजा है, तो इसमें आज मेरे, मेरे क्या है तो उत्तम पुरुष के बात, यानी कि मैं का एक रूप है, ठीक है, और मैं कैसा है तो उत्तम पुरुष है, ठीक है। आगे यहाँ से कि चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात का मीनिंग क्या हो जाएगा, तो थोड़े दिनों का सुख इसका मीनिंग हो जाएगा। आगे है यहाँ से एक सौ सतासी नंबर का क्वेश्चन की भीगी बिल्ली बनना मतलब दीनहीन होकर सहम जाना, ठीक है, भीगी बिल्ली इसका मतलब हो जाएगा।
आगे है कि निम्न लोकोक्ति में अर्थ निकालना है। आए हरि भजन को ओटन लगे कपास का मीनिंग क्या हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मीनिंग हो जाएगा कि कपास ओटने लगना, ठीक है। आगे है एक सौ नवासी नंबर का क्वेश्चन कि भैंस के आगे बीन बजाना, भैंस रही पगुराए, कहावत का अर्थ क्या है? तो इसका मीनिंग है कि मूर्ख के सामने गुणों की बखान करना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पेज की ओर हम लोग चलते हैं। तो यहाँ से 190 नंबर का क्वेश्चन है यहाँ से कि मेढक को जुकाम होना, ठीक है। तो मेढक को जुकाम होना का मतलब होता है कि अनहोनी होना, क्योंकि मेढक को हमेशा पानी में ही रहना है, ठीक है। और पानी में ही रहने वाले जीव के यदि जुकाम हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, उसके साथ अनहोनी हो जाएगा। आगे दोस्तों कि गंगा एक गंगा दास जूना गए जमुना दास, इसका मीनिंग जो हो जाएगा अपने अपने घर जाना, ठीक है। आगे दोस्तों यहाँ से एक सौ बानवे नंबर का क्वेश्चन की धोबी का कुत्ता न घर का न घाट का, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? तो निकृष्ट व्यक्ति को कहीं भी आदर नहीं मिलता है। चलिए आगे है एक सौ तिरानवे नंबर क्वेश्चन की काठ की हांडी चढ़े न दूजा बार, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? तो इसका जो मीनिंग है हम लोग नेक्स्ट पेज में देख लेते हैं। तो उसका मीनिंग इस पेज में दिया गया है। तो उसका जो मीनिंग हो जाएगा वो हो जाएगा कि कपट का जो फल है वो अच्छा नहीं होता है, ठीक है। आगे एक सौ चौरानवे नंबर के क्वेश्चन कि काला अक्षर भैंस बराबर, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? तो अनपढ़ व अशिक्षित व्यक्ति, इसका मीनिंग हो जाएगा। आगे है हंसुए के ब्याह में खुरपा का गीत का मीनिंग क्या हो जाएगा? तो हंसुए के ब्याह में खुरपा का गीत का जो मीनिंग हो जाएगा कि असंगत बातें करना। आगे यहाँ से दोस्तों कि असरफी की लूट और कोयले की छाप, ठीक है, यानी कि हम लोग बहुमूल्य वस्तुओं को नष्ट होने दे रहे हैं और फालतू की वस्तुओं को हम लोग सुरक्षा दे रहे हैं, उस पर गार्ड लगा दिए हैं, तो ये जो हो जाएगा वो मूर्खतापूर्वक बात हो जाएगा। एक सौ संतानवे नंबर क्वेश्चन है कि जस दुल्हा तस बारात, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? तो संगठन से कार्य करना, इसका मीनिंग हो जाएगा। आगे है दोस्तों यहाँ से कि एक सौ अंठानवे नंबर का क्वेश्चन कि अपनी डफली अपना राग का मीनिंग क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर इसका मीनिंग हो जाएगा अपना दुखड़ा रोना, ठीक है। आगे यहाँ से एक सौ निन्यानवे नंबर क्वेश्चन की राजेंद्र बाबू हमारे प्रथम राष्ट्रपति थे, इसका मीनिंग हो जाएगा कि इसमें जो है इस वाक्य में आप जो है मध्यम पुरुष का इस्तेमाल किया गया है। आगे है इस सेट का आखिरी क्वेश्चन कि जो शब्द संज्ञा के बदले उसके स्थान पर प्रयुक्त होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे जो है सर्वनाम कहा जाता है। तो चलिए हम लोग यहाँ पास एक एग्जाम्पल देख लेते हैं और एग्जाम्पल से हम लोग इसको समझेंगे, ठीक है। तो मान लेते हैं कि यहाँ पास एग्जाम्पल है कि राम, ठीक है, एग्जाम्पल है कि राम जो है राम जाता है, ठीक है, राम जाता है एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर राम के जगह पर हम लिख सकते हैं कि वह जाता है, ठीक है, वह जाता है। तो राम क्या था? संज्ञा था। वह क्या हो गया यहाँ पास? राम के जगह पर प्रयुक्त हो गया, तो ये क्या हो गया? ये सर्वनाम हो गया, ठीक है। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा दोस्तों तो आप अपने दोस्तों के साथ कृपया लाइक शेयर और उनके साथ शेयर जरूर करें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।